मंदिर के महंत की पिटाई CCTV में कैद मुरादबाद के थाना कटगर छेतरिस्तित प्राचीन माता एवन शिर मंदिर के पुजारी के साथ कुछ लोगों द्वारा की गई मारपीट की घटना का वीडियो सामने आने के बाद से पुलिस की कारे प्रणाली पर प्रशन चिन लगया पेडित पुजारी के अनुसार इसकी शिकायत घटना के समय ही ठाना पुलिस को देवी थी घटना 19 अक्तूबर की है मारपीट की ये घटना मंदिर के बाहर लगे CCTV में कैद होने के बाद भी आरोपी खुले आम खुम रहे है और मंदिर के पुजारी ने उनके साथ हुई घटना पर प्रदेश की योगी सरकार से न्याय की गुहार लगाई है तरसल मामला उस समय सामने आया जब घटना को एक हटे से भी ज्यादा हो जाने के बाद पुलिस ने आरोपियों के खिलाप कोई कारवाही नहीं की और पुलाल शर्मा के साथ विगत 19 अक्तूबर की शाम कुछ लोगों ने मंदिर से खीच कर जबरदस्त मारपीट की थी उनके उपर पुरसी से भी जामलेवा हमला किया गया था ये पुरा वाक्या मंदिर के बाहर लगे सेसी टिवी में कैद हो गया था और आरोपियों के चेहर अपनी जानमाल की सुरक्षा के लिए मुख्यमंत्री योगी आधितनाथ से न्याय की गुहार लगाई है घटना का CCTV फुरेज वाइरल होने के बाद आज दस दिन बात कटगर पुलिस ने मामले का संग्यान दिया है लेकिन अभी इस मामले में कुछ भी कहने को तयार नहीं ह आज हूँत है दोनर के लिए बूलाभ बाड़ी कि अंध वह कि माता मंदिर है हाइव एपर रामपूर रोह पर रिक्स लेने तेजार ने जाए बस हमारी सरकार्त योई बो है कि ये सादु संतों के चाथ में अत्याचार्थ हो रहा है मार कि इन जो हो रही है इस सरकार्त आने वाले समय माज हमें कोई भी है कि यू ना होना है अजया नहीं होना कि यह नहीं होना कि यह नहीं होना मंत्रों मोगता मार कि इस सपार्त आपके वीडियो के वाइरल हुने ख़बर दी जा लिया यह वीडियो पुराना 19 अक्टुबर का है इसमें पोजारी मंगुलार शर्मा का मदर सही नामक विक्ति से ठेलो को लगाने के संब्द में वाद्यवाद मा जगड़ा हुआ था जिस संब्द में स्थाने पुलिस द्वारा में निरोदात्मा कारवई की गई है फूल्बर में और इस घटना के संब्द में जो भी नहीं तक्तिय हो जा घटना थे उसके अधार पर विडियो कारवई पूल करिया जिए